तो 2024 की रॉयल रंबल तो खत्म हो चुकी है, तो चलिए जानते हैं रॉयल रंबल के अंदर क्या-क्या बवाल हो चुका है। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आरजे और आप देख रहे हो RJ wrestling fans. Royal rumble की स्टार्टिंग ही रॉयल रंबल के मैच से होती है, जो कि वुमेन्स रॉयल रंबल था। सबको लग रहा था कि रॉयल रंबल का मैच रिया रिप्ली जीतेंगी या फिर प्रियंका ब्लेयर, नाया जैक्स भी जीत सकती थी, बेकी लिंच, लेकिन यहाँ पर सबको निराश करते हुए, सबको हैरान करते हुए, सबको चौंकाते हुए बेली ने 2024 का रॉयल रंबल जीत लिया है और वो चैलेंज ठोकने वाली है इयो स्काई को, जिनके पास है अनडिस्प्यूटेड वुमेन्स चैंपियनशिप। तो नेक्स्ट मैच आता है fatal four match. Roman Reigns अपनी अनडिस्प्यूटेड यूनिवर्सल हैवीवेट चैंपियनशिप को डिफेंड कर रहे थे against AJ Styles, LA Knight और रैंडी ऑर्टन। तो इस मैच के अंदर आपको आरकेओ की बरसात देखने को मिलेंगी, phenomenal forearm, BFT, Superman punch, spear और इस मैच के अंदर परफेक्ट तरीके से इज्जत के साथ जिमी ऊसो और सोलो सिकोआ ने पूरी जद्दोजहद की है कि रोमन रेंस की चैंपियनशिप को रिटेन करवाए और वो सक्सेसफुल भी होते हैं। लास्ट में रोमन रेंस एजे स्टाइल को स्पीयर लगा के अपनी अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप को रिटेन कर जाते हैं। तो नेक्स्ट मैच आता है यूएस चैंपियनशिप के लिए। इस मैच के अंदर लोगन पॉल अपनी यूएस चैंपियनशिप को डिफेंड कर रहे थे अगेंस्ट केविन ओवंस। इस मैच के अंदर आपको कमाल कमाल के मूव्स देखने को मिलेंगे, कमाल कमाल के मूवमेंट। लास्ट मोमेंट पर ऑस्टिन थेरी और ग्रेसन वार्नर आके लोगन पॉल की मदद करते हैं। उनके हाथ में वो फाइटर थमवा देते हैं, लेकिन वो फाइटर छीनते हैं केविन ओवंस। उसके बाद लकी शॉट लगा देते हैं केविन ओवंस लोगन पॉल को और वहाँ पर पिन करने की कोशिश करते हैं, लेकिन केविन ओवंस के हाथ का फाइटर रेफरी देख लेता है और मैच डिस्क्वालिफिकेशन में एंड हो जाता है। उसके बाद भी केविन ओवंस लोगन पॉल के ऊपर हमला करते हैं और पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय कर देते हैं लोगन पॉल को। तो लास्ट एंड फाइनल मैच आता है शो का सबसे बड़ा मैच। सबको लग रहा था कि इस मैच के अंदर Drew McIntyre, Cody Rhodes, Gunther या फिर सीएम पंक जीतेंगे, लेकिन इनमें से ही कोई जीत चुका है। इस मैच के अंदर आपको बेहतरीन बेहतरीन मूवमेंट्स देखने को मिलेंगे। आंद्राडे के इस मैच के अंदर रिटर्न भी होता है, लास्ट मोमेंट पर बचते हैं Drew McIntyre, Sami Zayn, Cody Rhodes, Gunther और best in the world CM Punk. और यहाँ पर ड्रू मैकेंटायर एलिमिनेट कर देते हैं सैमी ज़ेन को, सीएम पंक एलिमिनेट कर देते हैं ड्रू मैकेंटायर को, Cody Rhodes एलिमिनेट करते हैं इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियन गुंथर को और बचते हैं Cody Rhodes और सीएम पंक। सबके दिल में एक ही सवाल था, इस मैच के अंदर तो सीएम पंक ही जीतने वाला है, लेकिन सीएम पंक को ही एलिमिनेट कर देते हैं अमेरिकन नाइटमेयर Cody Rhodes और वो जीत जाते हैं 2024 का royal rumble again and again. उन्होंने 2023 का भी रॉयल रंबल जीता था, 2024 का भी रॉयल रंबल जीत चुके हैं बैक टू बैक और उन्होंने इतिहास रच दिया है स्टोन कोल्ड स्टीव ऑस्टिन के साथ और उन्होंने चैलेंज भी ठोक दिया है ट्राइबल चीफ रोमन रेंस को उनकी अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप के लिए और रेसलमेनिया 40 के अंदर वो अपनी स्टोरी लाइन को फिनिश करने वाले हैं रोमन रेंस के साथ और वो बनने वाले हैं न्यू अनडिस्प्यूटेड चैंपियन। तो दोस्तों ये वीडियो बस यही तक थी। अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब।